महिलाओं को पीरिड्ज होने पर कई तरह की समस्याएं होती हैं जैसे पेट दर्द, ठकान, मास्पेश्यों में दर्द, शरीर में एठन और कम ब्लड फ्लो की परिश्वानी कम ब्लड फ्लो होने के कई कारण हो सकते हैं जैसे वजन में उतार चड़ाव, असंतुलत हार्मोन, थायराइट, तनाव और सही आहार न लेना अक्सर महिलाएं इन समस्याओं को दूर करने के लिए कई तरह की दवाईयों का सेवन करती हैं, जो शरीर के लिए हानिकारक होने के साथ-साथ, इनके सेवन से इनकी आदत भी हो जाती है महिलाओं के शरीर को पीरियट्स के समय अतरक्त देख फाल की जरुरत पड़ती है, जो पीरियट्स के लक्षणों को कम करने के साथ-साथ, शरीर को ताकत भी देता है ऐसे में महलाओं को period के समय दूद में कई चीज़े मिला कर पीनी चाहिए जो blood flow को ठी करने के साथ पेट दर्थ और शरीर की एठन से रहत देता है सबसे पहला है दालचीनी periods में blood flow बढ़ाने के लिए दालचीनी का सेवन शरीर के लिए फायदेमंध हो जाता है दालचीनी में anti-inflammatory और anti-viral गुण पाये चाते हैं जो शरीर को बिमारियों से बच्वाने के साथ महलाओं के periods में फायदेमंध हो सकता है दालचीनी बौडी में गर्माहट को बढ़ा दी है ऐसे में एक कप दूध में एक चोथाई चमच दालचीनी पाउडर को डाल कर मिक्स करें रात को सोनी से पहले इस दूध को पीने से नींद अच्छी आती है और शरीर के दर्द में राहत मिलती है दूसरा है गुड़ महलाओ को पीरेट्स के समय दूध में गुड़ डालकर पीना चाहिए दूध में गुड़ डालकर पीने से शरीर की कमजोरी दूर होने की साथ साथ पीरेट में बलड फलो से भी राहत मिltी है गुड़ में कई तरह के पोशक्ततव पाये जाते हैं जैसे सोडियम, पोटेशियम, फाइबर, कल्शियम, आइरन और विटमेंसी गुड में मौजूद मैगनेशियम और सलेनियम पीरेट्स में होने वाले धर्द से रहत दिलाते हैं वही पीरेट्स में ब्लट फ्लो को बढ़ाने के लिए महिलाओं को दूद में हल्दी मिलाकर पीना चाहिए हल्दी वाला दूद श्वरीर की इम्म्यूनिटी को बढ़ाने के साथ-साथ ब्लट फ्लो को ठीक करता है एक कब दूध में एक चोथाई चम्मच हल्दी को डाल कर उबाल ली अब गुनगुना होने तक इस दूध को बिये हल्दी में मौजूद अंटी ओक्सिदेंट और अंटी इंफ्लमेटरी गुन पीरियड्स में होने वाली एंठिन को दूर करने की साथ ब्लट फ्लो को ठीक करत पीरियड्स में अध्रक के सेवन से पीरियड्स क्राम से राहत मिलने के साथ साथ ब्लट फ्लो को भी ठीक होता है अध्रक में सूजन रोधी गुन पाए जाते हैं जो डाजेस्टिस सिस्टम को दुरुस्त रखता है एक अब दूध को गर्म होने के लिए रखें उसमें एक इंच अध्रक को कदुकस करके डाल दें और इस दूध को उबाल लें अब छान कर इस दूध में शेहद मिला कर इसे आप पी सकते हैं पीरियड्स में ब्लट फ्लो बढ़ाने के लिए दूध में इन चीजों को मिला कर पिया जा सकता है हाला कि अगर आपको कोई बिमारी या एलर्जी की समस्या है तो डॉक्टर से पूछ कर ही इसका सेवन करें साथी इस बात का खास ख्याल रखे की इन चीजों का सेवन का मात्रा में ही करें फिलाल आज की इस वीडियो में इतना ही और भी ऐसी वीडियो उसको देखने के लिए आप जिडरिये हमारी साथ तब तक क एले नमस्कार